नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम देखेंगे कि Stop Loss को सही जगह पर लगाने के क्या तरीका होता है और कैसे लगाते हैं। जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट Stop Loss लगाने के।
और अगर आप जानना चाहते हैं कल कौन सा स्टॉक ऊपर जाएगा, किस स्टॉक में कौन सा सपोर्ट है, कौन सा रेजिस्टेंस है, तो हमारे इंस्टाग्राम को ज्वाइन कीजिए, लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और अब बात करते हैं Stop Loss लगाने की क्या तरीके हैं। अगर आप अभी तक स्विंग हाई और स्विंग लो नहीं जानते हैं तो इस चार्ट में देख सकते हैं कि स्विंग हाई और लो क्या होता है। अब आप जान ही गए होंगे कि स्विंग हाई और स्विंग लो क्या होता है। तो अब समझते हैं कि ट्रेंडिंग मार्केट में Stop Loss कैसे लगाते हैं। जब मार्केट में स्विंग हाई बनाया और उसके बाद जब स्विंग लो बनाया और पहले जो स्विंग हाई बनाया था उसको क्रॉस करता है, तब हम उसी जगह पर एंट्री लेते हैं और हमारा Stop Loss जो स्विंग को बनाया था उसके जस्ट नीचे रखते हैं। ये तरीका कभी फील नहीं होता, तो आप इसको अपनाए और ऐसा ही Stop Loss लगाए। इस तरह इसकी प्रोबेबिलिटी नब्बे प्रतिशत है। इस चार्ट से जानते हैं कि ट्रेंड लाइन फॉलिंग मार्केट को आप किस प्रकार से Stop Loss लगा सकते हैं और किस प्रकार से आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। इसमें आप मार्केट जब ट्रेंड लाइन सपोर्ट पर आता है तब आप इसमें एंट्री ले सकते हैं और आपका Stop Loss होगा जो उसके नीचे स्विंग लो बनाया था मार्केट में उसका स्विंग लो के नीचे Stop Loss रख सकते हैं। इसमें भी आप कभी फील नहीं होंगे, ये तरीका भी काम करता है और इस तरीके को आप भी अपनाएं। और अब जानते हैं कि कंसोलिडेशन वाले मार्केट में आप किस प्रकार से एंट्री ले सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इंस्टाग्राम को ज्वाइन कीजिए। अगर आपको जाना हो कि कल कौन सा स्टॉक ऊपर जाएगा तो हमारे इंस्टाग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है।